हाय, बच्चे आई प्रॉब्लम्स के लिए एक बहुत ही मेजर ग्रुप है जो कि वल्नरेबल पॉपुलेशन में मानेंगे हम लोग। उसकी सिंपल सी वजह यह है कि बच्चे पकड़ नहीं पाते हैं कि उनको आई की कोई प्रॉब्लम है या नहीं है। एंड स्पेशली अगर एक आंख बिल्कुल बढ़िया से काम कर रही है और एक आंख ख़राब है तो बच्चे बिल्कुल भी पकड़ नहीं पाते हैं because they are able to manage everything with that one eye. They can not make out कि दूसरी आंख में कोई प्रॉब्लम है। इसलिए ज़रूरी है कि आपको कुछ वार्निंग साइंस पता होने चाहिए हैं बच्चों की आंखों के सेफगार्ड के लिए। सबसे पहला, अगर आपका बच्चे को देखने में दिक्कत है, चाहे वो बहुत पास से चीज़ें देख रहा है या दूर की चीज़ें नहीं पहचान पा रहा है, मोस्ट uh, कॉमनली बच्चा ब्लैक बोर्ड से नहीं उतार पाएगा, क्लास में कॉपी नहीं कर पाएगा या गलत मलत कॉपी करेगा, so that is a warning sign. Headache, sir में दर्द होना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडिकेटर होता है नंबर का। Squint, किसी भी उम्र के बच्चे को अगर आंखों में टेढ़ापन आ रहा है, चाहे वो आंख अंदर को जा रही है या बाहर को जा रही है, उसको इग्नोर नहीं करें, इमीडिएटली अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। White reflex, whitereflex होता है ये हमारा काला डेला है, इसके अंदर सफ़ेद बिंदु दिखना। ये वाइट रिफ्लेक्स बहुत सारे आई प्रॉब्लम्स का इंडिकेटर होता है, जिनमें से कुछ बहुत ख़तरनाक भी होती हैं, तो इसको कभी भी इग्नोर नहीं करें। अगर बच्चे की आंख में काले डेले के अंदर कोई भी सफ़ेदी दिख रही है, उसको इग्नोर नहीं करें। उसके अलावा छोटी प्रॉब्लम्स, आंखें लाल रहना, आंखों में रबिंग बहुत ज़्यादा होना, इचिंग बहुत ज़्यादा होना, पानी, गंदगी, ये छोटी प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन इनको भी इग्नोर नहीं करें because they might eventually can cause problems. अगर कोई दिक्कत नहीं भी होती है तो भी ऐसा रिकमेंडेड होता है कि बच्चों का सालाना once a year routine checkup ज़रूर करवाएं, एक आई डॉक्टर से चेकअप ज़रूर करवाएं और uh, it can be started as early as the first year of life. पहले साल में भी आप शुरू कर सकते हैं और बच्चों की आंखें ज़रूर चेक होती हैं, नंबर चेक होता है, अंदर कोई और इंटरनल प्रॉब्लम तो नहीं है, वो चेक होती है। ये ज़रूरी है कि हम उसे रेगुलर में चेक कराएं।